दिंडोसी विधान सवा में इस वक्त चिनावी माहौल गरमाया हुआ है शुशेना बनाम शुशेना के लड़ाई मैदान में उतर चुकी है महाविकास अगाडी से यहाँ पर शुशेना के उमीदवाज सुनिर प्रभू है और वही महायूती के उमीदवाज संजनी रुपम है ऐसे में सुनिर प्रभू के महाविकास अगाडी के तौर पे सुट के तौर पे यहाँ पर वाड क्रमांग 37, 38, 49 में कॉंग्रेस के एक इवा और चहते नेता लोगों के बीच में घर घर जाकर के प्रचाप्रसार में जुटे हुए ऐसे में हम बात करेंगे कि क्या मुद्दे लेकर के वो लोगों की बीच में जा रहे हैं और आखिर संजे निरुपम के कभी करीवी माने जाते थे हालाकि पार्टी चेंज होने के बाद उनका रुख किस तरीके का है इस पर बात करेंगे संदीव सिंजी से संदी जी बहुत हो सौगत हमारे चैनल में क्या कहेंगे और किन मुद्दों को लेकर के आप जंता के बीच जा रहे हैं है मुद्दे तो विदानसर्वा चुनाओ के मुद्दे अलगी होते हैं वे राज की मुद्दे पर चुनाओ होता है तो फिलाल तो यहां पर चुनाओ का एक ही मुद्दे है वफादार बनाम सायुती या? महायुती या महाविकासागाडी, महाम कोफ़ी कांग्रेस पाटी स्वा आता है, महा साधाडी का ही काम कर रही है इस्टे पहले देखा गया था लोगसवा चुनाओ था और संजे निरुपम भी यहां से चुनाओय उमीदवार हुआ करते थे संजे निरुपम जी मेरे बड़े भाई हैं लेकिन आज उनकी पार्टी अलग है उन्होंने कॉंग्रेस के छोड़ कर किसी और पार्टी का दामन थामना समझा है लेकिन हम लोग तो हमेशा से कॉंग्रेस के रहे हैं कॉंग्रेस का ही काम करते आएं तो उस समय मैं कॉंग्रेस पार्टी का काम कर रहा था पर आज भी मैं कॉंग्रेस पार्टी का ही काम कर रहा हूँ अच्छा विकास के मुद्धे क्या है और किन मुद्धों को आप लोग चुरावी प्रचार में एड़ते हैं? अच्छा विकास के मुद्धे मतला है महाविकास अगाडी का अपना गोस्णा पत्र है उस गोस्णा पत्र में जो हमने वादे किये हैं जिसे के मैलाओं को महालक्षमी जन्या के अंतरगत में तीन हजार रुपए देना तीन हजार रुपए देना, किसानों को सम्माननिदी विकास कर सकता उस पूरे अम्पीलेट फंड को सुनिल प्रभुजी ने अमेसा जब उनका दो टम रहा है उन्हें पूरा लगाया है क्योंकि प्रजाफ फानडेशन वगरा जो भी संस्था हैं जो विदायकों का काम का लेखा जोखा करती हैं उन्होंने अमेसा सुनिल पे कारूप लग रहा है कि पठानवाडी की सडके चम्चंगाकिती है लेकिन वहीं जो छत्रपति सिवाजी महराज के नाम पर सिवाजी नगर की सडके हैं और भीम नगर की सडके जो डाक्टर बाबा साब अमेरिकर का छेत्र आता है उहां की सडकों का हाल बहुत ही बद्ध टाओ तुसको बनाने में उस पी कर्टना ही नहीं आती है और जो सिवाजी नगर और भीम नगर के लिए सडकों की बात कर रहे है तो हहां पर जो एक्जिस्टिंग सडक है वो हमारी डीपी नहीं है डीपी सड़ जीटी भी घितनी भी हमारी डीपी रोड है उस पे पर स्लम बात कर रहा हूं जो इस समय बधाल हालत में है क्योंकि असमसान ने जाने के लिए एक ही असमसान है गांधी नगर में वहां पर जाने के लिए कई बार देखा गया है कंदे पे लास है और गढ़े में पैर है तो आम दो 200-300 मिटर के पच्चे की बात कर रहे हैं इस पूरे सड़क का ही इशु है कि वह कांदीवेली असेमिली में है या इस वाड में है तो आपका पत्रकार आता भली बात जानते होंगे तो उस पर लेकिन जब भी मौका मिला है तो सिनिल प्रभुजी ने उस पर काम किया है अपना पंट लगा है दूसरा एक सीवाजनेगर का सड़ जोड़ा सा आगे जाता है तो यहाँ सीवाजनेगर के दोनों तरफ की जोपड़ पट्टी असारे अल्रडी असारे बिल्डिंग्स बन रही है अब उस पर उन बिल्डर्स की बिल्डर्स का दायत हो जाते हैं कि फटा पर डीपी रोड खुले और इस रोट को बाहर को बाहर करें तो और सड़के उस चेश से साथ डीपी रोड बिंडों से विधान सभा में अंतरगत में आती है हाला कि एक डीपी रोड को खोला गया है और बाकी जो 91 के डीपी रोड में जिसका नाम है और 1935 के अभी तो हजार पैसिस के डीपी रोड में भी उनको नामकित किया गया हाला कि अभी पिछले 10 साल से सुनिर प्रभू बिधाय के तौर पे थे लोगों का आरोप है कि वो खोलने में अभी तक असक्षम क्यों है हाँ सक्षम मतलब सुनिर प्रभू का एक ही मानना है कि जब हम यहां से जनता के जोपड़े तो उनको उनी की जगे पर उनका घर मकान मिलना चाहिए इसके बाद बात तो बहुत बार आई कि इनको आठा कर महौल भेज़ दें या अचांदी उली भेज़ दें इसी कई बार बाते आएं लेकिन सुनिर प्रभू जी न विलाकों से कहीं दूर भगा दिया जाए लाडली बहन योजना कितना कारगर साबीत होने वाला है शुशेना के लिए या कितना हानी कारग साबीत होगा लाडली बहन वेजना बेसक महाइवती का अगारी का एक अच्छा सा अच्छी योजना है उन्होंने लाई है अच्छा काम किया है लेकिन मैं भी जहां तक लोगों के बीच में गुमा हूं तो उनका महलाओं का खुद का कहना है कि ये हमारी जेब से 5,000 रुपया महेंगाई के नाम पर लूट रहे हैं लोग और उस 5,000 रुपय मेंसे हमको पंदरसो की खैरत दे रहे हैं तो ये नहीं चलेगा अगर आपको लाडली बहन को सचमुच लाडली बहन मानते हैं ताउ महेंगाई भी कम कीजिए और लाडली बहन होजना को भी चालू रखिए तो महाविकासागाडी इसके उपर अपनी युजना लाई है महालक्षमी ना और महाविकासागाडी का जनता से वादा भी है अनकी बहनेशागाई को भी कम करेंगे आपके जेब का 5,000 रुपया लूटना भी बंद करेंगा और आपको महिना 3,000 रुपया देंगे हम अंजेनी रुपम ने बीती दुनों एक प्रेस कॉंफिनेंस करके उन्होंने कहा कि सुनील प्रभू बिल्डरों के धलाल है हाला कि उन्होंने के फिटेफिट दिखाया उसे फिटेफिट में अपने सत्यापन सपत पत्र में लिखा है कि हमें मेरे पाथ जो कमिशन है और विप्त जो उनकी सैलरी है उसको डिपॉजिट करते हैं उस तरीके का उन्होंने आकलं किया है उसी एपिडेफिक के बुनियाद पर वो कहते हैं कि वो दलान है अब विरोधी हैं विरोधियों का काम है एक दूसरे को आरोप लगाना तो मैं संजेंद्र प्रम जी का तो मिसा से खांवे वेक्तिगात आरोप लगाते आएं जिस पार्टी के साथ खड़े हैं वो कौन लड़ा भी लोग सभा को चुनाओ उनके खिलाफ उन्होंने क्या क्या क विशे चल रहे हैं तो लोग चुनाओ में एक दूसरे पार आरोप लगाते हैं इसके विशा में क्या गएंगे इस आरोप में कोई सत्यता है अरोप आरोप होता है सत्यता थोड़ी होती है सुनिल प्रभुजी और लोगों के घर तक 24 गंटा मवजुद रहने उन्हां कि जो कि अदूनीक को पानी को देदिया गहा है नहीं आप तो कहरें कि 10 सालों से पहले जो आवाधी बढ़ी उसका आक्रन किया जाता है कि पानी की वैसे अबादी बढ़ी लेकिन आज पानी की किलत बढ़ते जा रही है और लोगों का आप है कि उनकी पानी जो पानी की सुधा है क्योंकि आपके कुछ कॉंग्रेस के कई पदा दिकारियों ने भी इस पर धरना प्रजशर मोर्शा और कई सारी टिपड़ी कि इसे पहले हैं ने पानी की किल्लत तो पानी की किल्लत अगर महाराश में या इस असेंबली में है तो मुख्य मंत्री जी मुझे लगता है हर दूसर पड़ी है अब सड़क बनवाई है क्योंकि आज पिछले दो साल से ब्यंद्री है नहीं काम नहीं कर रही है यह एक उनके मैनेफेस्टों में और एक वीडियो जो सोचल मेडिया पे उनकी तरफ से वारिल किया गया है कहते हैं कि यहां पर जो फायर स्टेशन है सुनिर अब राजनीती में जो सरकार में रहता है तो हमें सही अभी जिसे कि जितनी भी कॉंग्रेस ने काम किया था अब मोदी जी का सौभाग है कि उनके कारेकाल में सब काम पूरे और उन्होंने उद्गाटन किया ठीक है जन प्रतिनीदी कोई बीयों काम होना चाहिए जनता का उ और विपक्ष के उमीद हो आज निर्पम जी की बात करों निर्पम जी मेरे बड़े भाई जैसे हमें साब मैंने उन्होंने भी मेरा संबान किया है लेकिन आज वो अलग आज वो दूसरी पार्टी में हम अपने घर में हैं तो उनको शुब कामना है देते हैं और हम राजनि जनतक लिए मेरा यही मेसेज है कि आप भी आप वेक्ति वेक्ति तो देखिए आपके बीच में कौन आपके समय दे रहा है कौन आपके लिए 24 गंटा उपलब्द है तो जहां तक में हम भी विपक्ष में रहे हैं तो सुनिर प्रभु के साथ जब भी अमारा नाता पोड़ा यही हिंदू है मुस्लीम है यही धापुरे ब्रामनों ने जातपात और धर्म के उपर उठतर काम किया है तो ऐसे वेक्तित्तों का साथ जन्ता को देना चाहिए और मैं तो जन्ता से ही गुजारिश करूँगा या बारी से बारी मात्रा में मशाल के उपर अपनी मोहर लगा कैमरामेन महिंदर चोदरी के साथ रितिस्ति वारी सुप्री मिल्या मॉबल